हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? I hope कि आप बहुत अच्छे होंगे और अपना अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। आज की वीडियो में हम बात करने वाले best 5 mutual funds के बारे में। वैसे तो मार्केट में हजारों म्यूचुअल फंड अवेलेबल है, लेकिन सभी में तो हम इन्वेस्ट नहीं कर सकते। हमारे को बेस्ट कुछ ही म्यूचुअल फंड चाहिए, जिनमें से मैं बेस्ट 5 लेके आया हूं आपके लिए। साथ ही एक बोनस म्यूचुअल फंड भी बताऊंगा जो कि आज के टाइम में बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है और काफ़ी अच्छे रिटर्न बना के दे रहा है। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो में एंड तक बने रहेगा और चैनल पे पहली बार विजिट करें तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फ्रेंड्स, अगर आप हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो हमारे को मोटिवेशन कैसे मिलता है। वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, best 5 mutual fund में हमने सबसे पहला म्यूचुअल फंड लिया आपका मिड कैप कैटेगरी से, जो कि है आपका Axis mid cap direct plan growth. Friends, जब भी आपको किसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना हो हमेशा डायरेक्ट प्लान में इन्वेस्ट कीजिएगा, क्योंकि डायरेक्ट प्लान के रिटर्न रेगुलर प्लान से हमेशा ज़्यादा होते हैं, क्योंकि रेगुलर प्लान में आपकी फीस होती है वो ज़्यादा होती है। तो पहला लिया हमने Axis mid cap direct plan growth. Friends, इस म्यूचुअल फंड के मैंने रोलिंग रिटर्न ओपन किए हैं 2016 से। यहाँ पे 3-3 ईयर के इंटरवल में जो रोलिंग रिटर्न है वो हम देखेंगे। तो यहाँ पे 2016 से रिटर्न की बात करें, दिसंबर 2016 से दिसंबर 2019 के इस म्यूचुअल फंड के रिटर्न थे 20.72% और करंट रिटर्न यानी नवंबर 2018 से नवंबर 2021 के जो इसके रिटर्न चल रहे हैं वो है 29.47%, जो फ्रेंड्स काफ़ी अच्छे रिटर्न इस म्यूचुअल फंड ने परफॉर्म किए हैं। नेक्स्ट अब हम इसकी डाउन साइड प्रोटेक्शन देखें तो फ्रेंड्स, जब मार्केट में बहुत ज़्यादा डाउनफॉल आया था, ये वाला पीरियड देखिए फ्रेंड्स, मार्च 2017 से मार्च 2020 का, तब कैटेगरी एवरेज नेगेटिव में 9.38% गिर गया था। तब इस म्यूचुअल फंड ने पॉजिटिव रिटर्न दिए थे। फ्रेंड्स, हमारा म्यूचुअल फंड ऐसा होना चाहिए जो कि पॉजिटिव रिटर्न दे, हमारे इन्वेस्टमेंट को नेगेटिव में नहीं लेके जाए। तो इस म्यूचुअल फंड के रिटर्न उस टाइम पे भी थे 4.86%, यानी डाउन साइड प्रोटेक्शन इस म्यूचुअल फंड का काफ़ी अच्छा है। डाउन साइड प्रोटेक्शन इस म्यूचुअल फंड का बहुत अच्छा होने के साथ ही इसने रिटर्न में भी कंसिस्टेंसी मेंटेन की है। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा इसके ग्राफ में अप डाउन नहीं दिख रहा है, काफ़ी अच्छे कंसिस्टेंट रिटर्न ये परफॉर्म कर रहा है। इसका थोड़ा और हम डिटेल में समझे तो फ्रेंड्स, यहाँ पे इस टेबल में देखिए, यहाँ पे लेस देन 0% के रिटर्न इस म्यूचुअल फंड ने कभी भी नहीं दिए हैं, कभी भी नेगेटिव में रिटर्न नहीं दिए हैं। साथ ही इस म्यूचुअल फंड के ग्रेटर देन 20% के रिटर्न देखिए, यहाँ पे 29.63% रहे हैं, जो कि बहुत अच्छे रिटर्न रहे हैं। और 15 से 20% के रिटर्न भी इस म्यूचुअल फंड ने 27.41% टाइम्स दिए हैं। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छे रिटर्न इस म्यूचुअल फंड ने परफॉर्म किए हैं।
नेक्स्ट जो म्यूचुअल फंड लिया है हमने वो लिया है आपका large and mid cap category से। इस कैटेगरी में जो म्यूचुअल फंड है आपका बेस्ट वो है Mirae Asset emerging blue chip direct growth. Friends, ये म्यूचुअल फंड भी काफ़ी अच्छा म्यूचुअल फंड है। ये टॉप 250 कंपनीज में इन्वेस्ट करता है अपना मेजर एक्सपोजर। इसके भी रिटर्न मैंने यहाँ पे रोलिंग रिटर्न ओपन किए 2016 से। तो यहाँ पे आप देखिए फ्रेंड्स, दिसंबर 2016 से दिसंबर 2019 के पीरियड में इसके रिटर्न रहे 19.39%, जो कि काफ़ी अच्छे रिटर्न थे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इसका नवंबर 2018 से नवंबर 2021 में 27.60% के रिटर्न आया, परफॉर्म कर रहा है, जो कि बहुत अच्छे हैं। अगर डाउन साइड प्रोटेक्शन देखें तो फ्रेंड्स, इस म्यूचुअल फंड के मार्च 2017 से मार्च 2020 की बात करें तो इसके नेगेटिव में 2.33% रिटर्न थे, लेकिन कैटेगरी एवरेज के नेगेटिव में 9.31% रिटर्न थे। कैटेगरी एवरेज बहुत ज़्यादा नेगेटिव में गया था, तब ये म्यूचुअल फंड थोड़ा सा नेगेटिव में तो गया था, लेकिन कैटेगरी एवरेज से ज़्यादा नहीं गया था। तो हमारा म्यूचुअल फंड ऐसा नहीं हो कि कैटेगरी एवरेज से भी ज़्यादा नेगेटिव हो जाए। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इसका ग्राफ काफ़ी अच्छा होने के साथ ही बहुत अच्छे रिटर्न ये परफॉर्म कर रहा है। इसको थोड़ा और हम डिटेल में समझे तो लेस देन 0% के रिटर्न इसने 1.48% टाइम्स दिए, बहुत ज़्यादा बार इसने नेगेटिव रिटर्न नहीं दिए हैं। और ग्रेटर देन 20% के रिटर्न की बात करें तो 27.04% टाइम्स दिए, बहुत ज़्यादा बार 20% से ज़्यादा रिटर्न बना के दिए इसने। और 15 से 20% के रिटर्न भी इसने 21.85% टाइम्स दिए, काफ़ी ज़्यादा बार 15 से 20% के रिटर्न इस म्यूचुअल फंड ने बना के दिए हैं। नेक्स्ट जो यानी थर्ड नंबर का जो म्यूचुअल फंड लिया है हमने, वो लिया है आपका लार्ज कैप कैटेगरी से। लार्ज कैप कैटेगरी में हमने लिया है Axis blue chip direct growth mutual fund. Friends, ये भी काफ़ी अच्छा म्यूचुअल फंड है। इस म्यूचुअल फंड के साथ अगर आप इसको नहीं लेना चाहें तो यहाँ पे केनरा रोबेको का ब्लू चिप वाला म्यूचुअल फंड भी आप ले सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छा म्यूचुअल फंड है। लेकिन मैंने इस वीडियो में इस म्यूचुअल फंड को सेलेक्ट किया है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड, दिसंबर 2016 से दिसंबर 2019 में इस म्यूचुअल फंड के रिटर्न 23.28% के थे, जो कि काफ़ी अच्छे रिटर्न थे। और आज के टाइम में देखिए फ्रेंड्स, नवंबर 2018 से नवंबर 2021 के रिटर्न इसके 23.10% है, जो कि काफ़ी अच्छे हैं। अगर डाउन साइड प्रोटेक्शन इस म्यूचुअल फंड का चेक करें हम तो यहाँ पे मार्च 2017 से मार्च 2020 के पीरियड में जब कैटेगरी एवरेज नेगेटिव में 8.56% के रिटर्न परफॉर्म कर रहा था, तब हमारा mutual fund positive return perform कर रहा था 5.73% की, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। नेगेटिव रिटर्न इस म्यूचुअल फंड ने नहीं दिए हैं, कभी भी 0% से कम के रिटर्न लेके नहीं आया है। लेस देन 0% के रिटर्न देखिए यहाँ पे 0% टाइम से, यानी कभी भी इसने लेस देन 0% के रिटर्न नहीं दिए हैं। और ग्रेटर देन 20% के रिटर्न इसने 15.56% टाइम्स दिए हैं। क्योंकि ये लार्ज कैप कैटेगरी का म्यूचुअल फंड है, टॉप 100 कंपनीज में ये इन्वेस्ट करके चलता है, रिस्क इसकी बहुत कम होती है। तो ये 15 से 20% के रिटर्न इसने काफ़ी ज़्यादा बार दिए, 44.81% टाइम्स। ये ऐसे म्यूचुअल फंड होते हैं जो कम रिस्क लेके चलते हैं लेकिन इन्वेस्टमेंट को सेफ साइड रखते हैं। नेक्स्ट जो म्यूचुअल फंड है हमारा, वो नेक्स्ट कैटेगरी है आपकी फ्लेक्सी कैप।
फ्लेक्सी कैप कैटेगरी से हमने जो म्यूचुअल फंड लिया है वो आपका Parag Parikh flexi cap direct growth mutual fund है। फ्रेंड्स, ये म्यूचुअल फंड भी काफ़ी पॉपुलर है और काफ़ी अच्छा म्यूचुअल फंड है। इसके रिटर्न्स देखेंगे आप यहाँ 2016 से 19 के पीरियड के तो 15.02% रिटर्न थे फ्रेंड्स। और आज के टाइम के अगर आप इसके रिटर्न देखेंगे तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, नवंबर 2018 से नवंबर 2021 के रिटर्न में आज इसने 31.89% के रिटर्न परफॉर्म कर रहा है, जो कि बहुत अच्छे रिटर्न है। डाउन साइड प्रोटेक्शन में देखिए फ्रेंड्स, 0% से कम के रिटर्न इस म्यूचुअल फंड ने कभी नहीं दिए हैं और कैटेगरी एवरेज से हमेशा इसके रिटर्न ऊपर रहे हैं। साथ ही इसका जब कैटेगरी एवरेज नेगेटिव में 8.15% के रिटर्न परफॉर्म कर रहा था, तब हमारा म्यूचुअल फंड 0.74% के रिटर्न परफॉर्म कर रहा था, यानी कि अपने इन्वेस्टमेंट को तो इसने बचा के रखा है, लेस देन 0% के रिटर्न तो इसने परफॉर्म नहीं किए हैं। थोड़ा और हम इसको डिटेल में समझे तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आप इस टेबल पे आप समझेंगे कि लेस देन 0% के रिटर्न इस म्यूचुअल फंड ने कभी भी नहीं दिए हैं, ये तो मैं पहले ही बता चुका हूं ग्राफ में। और ग्रेटर देन 20% के रिटर्न देखिए यहाँ पे 33.70% टाइम्स दिए, बहुत ज़्यादा बार इसने 20% से ज़्यादा के रिटर्न बना के दिए हैं। और 15 से 20% के रिटर्न भी इसने 16.67% टाइम्स बना के दिए हैं। बहुत ज़्यादा बार इस ऐसे आए हैं, बहुत मौके ऐसे आए हैं जब इसने 15 से 20% के रिटर्न बना के दिए हैं। फ्रेंड्स, जो नेक्स्ट हमारा म्यूचुअल फंड है वो है आपका यहाँ पे ELSS category से, यानी आप अगर टैक्स सेविंग mutual fund में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, आप 80C के तहत इनकम टैक्स एक्ट में कुछ छूट लेना चाहते हैं तो इस टाइप के म्यूचुअल फंड में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे 3 ईयर का लॉक इन पीरियड रहता है फ्रेंड्स। अगर आपको 80C में कोई बेनिफिट नहीं लेना है तो इस टाइप के म्यूचुअल फंड्स को आप अवॉइड भी कर सकते हैं। और अगर कर भी दें इन्वेस्टमेंट तो काफ़ी अच्छे म्यूचुअल फंड है ये। इसमें लिया मैंने Canara Robeco equity tax saver direct growth. इसकी जगह आप यहाँ पे फ्रेंड्स मेरा एसेट का टैक्स सेवर म्यूचुअल फंड भी ले सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छा म्यूचुअल फंड है, लेकिन मैंने यहाँ पे केनरा रोबेको का लिया है। इस म्यूचुअल फंड के रिटर्न देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दिसंबर 2016 से दिसंबर 2019 में 16.65% के रिटर्न परफॉर्म कर रहा था ये। और यहाँ पे करंट टाइम में यानी नवंबर 2018 से नवंबर 2021 में इस 26.66% के रिटर्न परफॉर्म कर रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। हमेशा इसके रिटर्न कैटेगरी एवरेज से ज़्यादा रहे हैं। लेस देन 0% के रिटर्न इस म्यूचुअल फंड ने थोड़े से दिए हैं फ्रेंड्स। जब कैटेगरी एवरेज नेगेटिव में 8.89% गिर गया था, तब इस म्यूचुअल फंड ने 0.36% रिटर्न परफॉर्म किए थे थोड़े से टाइम के लिए। इसको थोड़ा हम डिटेल में समझते हैं कितनी बार इसने लेस देन 0% के रिटर्न परफॉर्म किए हैं। इस टेबल में समझिए फ्रेंड्स, लेस देन 0% के रिटर्न इसने ओनली 0.37% टाइम्स दिए। बहुत कम बार इस म्यूचुअल फंड ने लेस देन 0% के रिटर्न परफॉर्म किए हुए हैं। ग्रेटर देन 20% के रिटर्न भी इसने 22.96% टाइम्स दिए हैं। 15 से 20% के रिटर्न इसने 26.30% टाइम्स दिए हैं, यानी काफ़ी ज़्यादा बार इसने 15 से 20% एंड ग्रेटर देन 20% के रिटर्न परफॉर्म किए हैं। ये तो थे आपके best 5 mutual fund. Friends, अगर आप यहाँ पे मिड कैप कैटेगरी जो मैंने पहला फंड बताया था, अगर उसकी जगह आप स्मॉल कैप कैटेगरी में से लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं, उसमें भी एक्सिस का स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड है जो कि काफ़ी बेस्ट है, लेकिन इस यहाँ पे आपकी रिस्क थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ जाएगी। और जिस बोनस म्यूचुअल फंड के बारे में बात कर रहा था मैं, वो है आपका टेक्नोलॉजी सेक्टर का mutual fund. Sectoral mutual fund ऐसे होते हैं जिनकी रिस्क थोड़ी सी ज़्यादा होती है। अगर वो पर्टिकुलर सेक्टर बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है तो आपके रिटर्न बहुत अच्छे आएंगे, लेकिन अगर पर्टिकुलर सेक्टर में डाउनफॉल आता है तो आपके रिटर्न बहुत ज़्यादा कम हो सकते हैं। लेकिन आज के टाइम में टेक्नोलॉजी सेक्टर बहुत ज़्यादा ग्रोइंग सेक्टर है, तो इस कैटेगरी में जो म्यूचुअल फंड काम कर रहे हैं वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो इस कैटेगरी से मैंने फंड लिया है यहाँ पे Tata digital India fund direct growth. इस म्यूचुअल फंड के रिटर्न देखिए फ्रेंड, लेस देन 0% के रिटर्न इस म्यूचुअल फंड ने कभी परफॉर्म नहीं किए हैं और कैटेगरी एवरेज को हमेशा बीट किया है। यहाँ पे दिसंबर 2016 से दिसंबर 2019 के रिटर्न देखें तो 20.26% के रिटर्न ये परफॉर्म कर रहा था और करंट टाइम में इस नवंबर 2018 से नवंबर 2021 के पीरियड में सबसे ज़्यादा 43.94% के रिटर्न परफॉर्म कर रहा है फ्रेंड। और डाउन साइड प्रोटेक्शन देखें तो ये म्यूचुअल फंड जब यहाँ डाउनफॉल आया था, जब कैटेगरी एवरेज भी पॉजिटिव में रिटर्न दे रहा था, तब ये बहुत बहुत अच्छे रिटर्न परफॉर्म कर रहा था 6.74% के, जो कि काफ़ी अच्छे रिटर्न थे इस म्यूचुअल फंड के। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इसको टेबल में थोड़ा और समझे तो ग्रेटर देन 20% के रिटर्न ये 80% टाइम्स दिए हैं। जो अभी तक के जो 5 म्यूचुअल फंड देखे थे हमने, उन सबसे ज़्यादा रिटर्न इसने 20% से ज़्यादा बार दिए हैं। लेकिन फ्रेंड्स इनमें रिस्क बहुत ज़्यादा होती है, ऐसे म्यूचुअल फंड में बहुत कम इन्वेस्ट करके चलना चाहिए। अपने टोटल पोर्टफोलियो का 15 से 20% से ज़्यादा इनमें इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। और यहाँ पे 15 से 20% के रिटर्न इसमें 9.63% टाइम्स दिए हैं, क्योंकि ग्रेटर देन 20% के रिटर्न बहुत ज़्यादा बार दिए हैं। तो फ्रेंड्स ये कुछ म्यूचुअल फंड्स थे जो मेरी तरफ से बेस्ट हैं, लेकिन आप फिर भी अगर इनमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से अच्छे से कंसल्ट करें। फ्रेंड्स ये वीडियो कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, ये मेरी पर्सनल राय है। आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा और सभी के साथ शेयर कीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं किसी और अच्छे धमाकेदार इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।